हमारे साथ Jammu Kashmir बीजेपी के अध्यक्ष Ravinder Raina जी जुड़ गए हैं। रविंद्र जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Aaj Tak पर। farooq abdullah साहब अब से कुछ ही देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये बताते हैं कि वो सभी बैठक में शामिल होंगे, लेकिन तमाम शर्तों के साथ, और एजेंडा क्या है ये भी स्पष्ट है। आप समझ पा रहे हैं कि एजेंडा क्या है और शर्तों के साथ बातचीत मुमकिन भी है या नहीं?
पिछले कई महीनों से Jammu Kashmir के बहुत सारे राजनेता बार बार इस बात का जिक्र कर रहे थे कि Jammu Kashmir के कुछ एक विषयों को लेकर माननीय प्रधानमंत्री जी के साथ वो बैठक करने की इच्छा बहुत सारे नेताओं ने यहाँ Jammu Kashmir में जाहिर की थी, जिसके बाद माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब ने 24 जून को Jammu Kashmir के संदर्भ में सर्वदलीय बैठक यहाँ की अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी के हेड्स के साथ बुलाई है। तो ये अच्छी बात है कि सभी ने मन बनाया है कि वो उस बैठक के अंदर जाएंगे और खुले मन से और खुली सोच के साथ उस बैठक में भाग लेंगे। Jammu Kashmir भारत देश का हिस्सा है, Jammu Kashmir हिंदुस्तान है। Jammu Kashmir के लोग दिल से हिंदुस्तान को चाहते हैं और Jammu Kashmir के लोग हिंदुस्तान के नागरिक हैं और इसलिए Jammu Kashmir के लोगों की अगर किसी को कोई लगता है कि समस्या है तो वो माननीय प्रधानमंत्री जी के साथ रख सकता है। प्रधानमंत्री जी ने भी बड़े मन से और खुले मन से कहा है कि आप, आप आइए, अपनी बात रखिए, जो बात आप प्रधानमंत्री जी से करना चाहते हैं, क्योंकि वो हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं। तो अच्छी बात है कि Jammu Kashmir के सभी राजनीतिक दलों के नेता 24 जून को माननीय प्रधानमंत्री जी के निमंत्रण पर दिल्ली जाकर उस वार्ता में शामिल हो रहे हैं।
रविंद्र जी, लेकिन पूरे तौर पर farooq abdullah जी ने ये साफ नहीं कहा कि शर्तें कौन सी हैं। शर्तें बताई गई हैं या फिर शर्तें वो वहां जाकर मीटिंग में ही खुलासा करेंगे या कि, या फिर शर्तें पहले से पता है। और आपसे मेरा सवाल mehbooba mufti को लेकर भी कि उनका टेप तो पाकिस्तान पे हर बार टिक जाता है रविंद्र जी, हर बार पाकिस्तान से चर्चा की जाए, पाकिस्तान से बातचीत की जाए।
देखिए, इतनी बड़ी महत्वपूर्ण बैठक में कोई शर्त नहीं होना चाहिए। सब इतनी बड़ी बैठक के लिए मुझे नहीं लगता कि कोई शर्त होनी चाहिए और सबको खुले मन से और बड़े मन से उस मीटिंग में भाग लेना चाहिए। यह एक अति महत्वपूर्ण बैठक है। हमको Jammu Kashmir के संदर्भ में हमारे लोगों को जो समस्याएं आ रही हैं उसके संदर्भ में इस सर्वदलीय बैठक में अपना विषय रखना चाहिए। हम सबको ओपन माइंड और ओपन हार्ट से, खुले दिलो दिमाग के साथ इस बैठक में भाग लेना चाहिए। कोई शर्त प्री कंडीशन लगा के इस प्रकार की बैठक में जाना मेरे को नहीं लगता कि उसका कोई औचित्य है। और प्रधानमंत्री जी ने भी खुले मन से कहा है, आइए बात रखिए। उन्होंने भी कोई एजेंडा वहां फिक्स नहीं किया है। उन्होंने कहा आप अपना विषय तो रखिए, आप अपनी बातचीत तो रखिए। और मुझे लगता है कि माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब ने जो विश्वास जम्मू कश्मीर की जनता का जीता है। और पिछले सात सालों में जो नरेंद्र मोदी साहब की सरकार ने जम्मू कश्मीर की जनता का भला किया है, वो हिंदू हैं, मुसलमान हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, कश्मीरी पंडित हैं, डोगरा हैं, जम्मू कश्मीर के मुसलमान हैं, गुजर बकरवाल हैं, रफूजी हैं, पहाड़ी हैं, हर वर्ग का, महिलाएं हैं, बच्चे हैं, समाज के हर वर्ग का भला हमारी सरकार ने किया है और आगे भी यह परंपरा और माननीय प्रधानमंत्री जी ने जारी रखी है। और मुझे पूरा विश्वास है कि 24 जून को जब माननीय प्रधानमंत्री जी के साथ सर्वदलीय बैठक होगी तो जम्मू कश्मीर के सभी राजनेता जम्मू कश्मीर की जनता की समस्याओं के समाधान के लिए महत्वपूर्ण उस बैठक में चर्चा में भाग लेंगे।
सौहार्दपूर्ण माहौल की बात की जा रही है रविंद्र जी, और आप तो इस बात से भली भांति वाकिफ हैं कि किस तरीके से पहले भी एंटी पीएम, एंटी कंट्री तमाम तरीके के बयान farooq abdullah की ओर से भी आते रहे हैं, mehbooba mufti की ओर से भी आते रहे हैं। तो खुले मन से और खुले दिल से कैसे विचार होगा जब दिल ही नहीं मिलते हैं?
देखिए, बिल्कुल मैं इस बात से सहमत हूं कि कभी-कभी इस प्रकार की परिस्थितियां आती हैं कि जब लगता है कि दूरियां बढ़ गई हैं, लेकिन सरकार हमारे देश की है, हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री जी हैं और जम्मू कश्मीर की जनता के जख्मों पर अगर मरहम लगाने का किसी ने सच्चे मन से, ईमानदारी से, खुले दिल से, बड़े मन से काम किया है तो हमारे प्रधानमंत्री जी ने किया है। बाकी कुछ लोगों ने जो शर्तें लगाई हैं, अगर mehbooba mufti जी को लगता है कि पाकिस्तान के साथ बातचीत को वो हमेशा से ही बार-बार इस बात का जिक्र करती हैं, करना चाहिए, तो मैं आपके सामने एक बात रखता हूं। पिछले 35 साल में जम्मू कश्मीर की जनता ने पाकिस्तान के कारण जो दुख कष्ट यहां झेले हैं, तकलीफें झेली हैं, वो आतंकवाद के कारण है। पाकिस्तान ने यहां बम, बंदूक, पिस्तौल, गोलियां भेजी, पाकिस्तान ने लाखों लोगों की यहां हत्याएं कराई, पाकिस्तान ने कश्मीर को लहूलुहान किया है, कश्मीरी पंडितों को और कश्मीरी सिखों को और कश्मीर के अंदर जो राष्ट्रवादी मुसलमान हैं उनको बंदूक की नोक पर कश्मीर से भगाया गया, उनको मारा गया।
हम्म
तो इसलिए एक तरफ तो आप बंदूक चलाओगे और दूसरी तरफ बातचीत, ये संभव नहीं हो सकता है। भारत ने पूरी दुनिया के देशों के साथ वार्ता की है, हमारे कितने अच्छे संबंध हैं, अफगानिस्तान हो, नेपाल हो, भूटान हो, बर्मा हो, श्रीलंका हो, अफगानिस्तान हो, लेकिन पाकिस्तान,
रवीन जी, दो और चीजें मुमकिन नहीं लग रही हैं, दो और चीजें जिसकी मांग गुपकार की ओर से की जा रही है, दो और चीजें मुमकिन नहीं लग रही हैं। कश्मीर आकर बातचीत हो और धारा अनुच्छेद की अनुच्छेद 370 की वापसी हो, ये दोनों बातें थोड़ी सी नामुमकिन सी दिखाई देती हैं।
देखिए, कश्मीर कोई भारत से अलग नहीं है, कश्मीर भारत का अभिन्न अंग है, पूरा का पूरा जम्मू कश्मीर हिंदुस्तान का है और दिल्ली हमारे देश की राजधानी है। प्रधानमंत्री जी हर साल कम से कम 3-4 बार वो जम्मू कश्मीर का दौरा करते हैं। जम्मू कश्मीर के नेता दिल्ली जाकर माननीय प्रधानमंत्री जी से मिलते हैं। इस को यहाँ का कोई नेता दिल्ली जाता है या दिल्ली से कोई यहाँ आता है, ये हमारा देश का अंदरूनी मामला है। जम्मू कश्मीर हिंदुस्तान है और दिल्ली हमारे देश की राजधानी है, वहां जाने में किसी को कोई दुख तकलीफ नहीं है। हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री जी ने हमें बुलाया है, हमको खुले मन से, बड़े मन से वहां जाना चाहिए और अपने लोगों की समस्याओं का वहां समाधान, अगर लगता है कि कुछ एक इश्यूज है उस पर चर्चा करनी चाहिए, जो हमारा दायित्व है। और ये जो शर्तें लगा के कुछ लोग इस प्रकार का माहौल बना रहे हैं, मुझे लगता है कि वो अपनी जिम्मेवारियों का निर्वाह ठीक प्रकार से नहीं कर रहे हैं। जब प्रधानमंत्री जी ने कहा आप खुले मन से और खुले दिमाग से आइए, वहां बैठिए, चर्चा करिए, तो मुझे नहीं लगता कि इसके, इस बैठक के जाने से पहले कुछ शर्तें लगाना चाहिए, वो ठीक नहीं है। और कहां किससे कब बात करनी है, किस विदेशी मुल्क से बात करनी है, वो केंद्र सरकार का और भारत देश के विदेश मंत्रालय का तत्वाधान में आता है।
ठीक है,
वो हमारे फॉरेन मिनिस्ट्री श्री जयशंकर जी और हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री जी ने तय करना होता है, देश का विदेश मंत्रालय तय करना है कब किससे बात करनी है।
बिल्कुल
लेकिन एक बात पक्की है कि बंदूक और बातचीत ये दोनों साथ साथ नहीं चल सकती।
ठीक है। इसी बेहद अहम बात के साथ इस चर्चा का अंत करेंगे।
हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने जब पहली बार शपथ ली थी 2014 में, तो हमारे मोदी जी ने।
बंदूक और साथ ही वार्ता दोनों एक साथ नहीं चल सकते, दोनों पैरेलल नहीं हो सकते। ऐसे में तमाम शर्तों के साथ बातचीत का जो जिक्र farooq abdullah की ओर से किया गया है, दरअसल आने वाले वक्त में वो कैसे संभव हो पाएगा, इस पर सबकी नजरें टिकी हुई हैं। Ravinder Raina जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। इसी के साथ यहाँ रुकना होगा छोटे से ब्रेक के लिए, फौरन होंगे हाजिर, देखते रहिए Aaj Tak.